जालौर के चौहान। चलिए शुरू करते हैं Mimansa Online Academy पर। संपूर्ण इतिहास की हम बात करेंगे, जालोर का संपूर्ण इतिहास। सबसे पहले तो हम बात करते हैं इस शब्द के बारे में। जालोर शब्द कैसे बना हुआ है, क्या है इसके पीछे का इतिहास। देखिए, जालोर शब्द दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, एक है जाल और दूसरा शब्द है लौर। दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। झाल क्या होता है? एक तरह का पेड़ है, ये एक पेड़ है, और लोर का मतलब होता है सीमा। तो यहाँ पर लोर का मतलब सीमा हो गया, अर्थात यहाँ पर क्या है कि पेड़ों का क्षेत्र जो है यहाँ पर, या जो क्षेत्र है वो इस जाल नामक पेड़ का यहाँ पर आधिक्य होने के कारण इस क्षेत्र को जालोर कहा गया है। थोड़ा पीछे चलते हैं, बात करते हैं हम दसवीं सदी की बात करते हैं। दसवीं सदी की बात करते हैं। दसवीं सदी के अंत में क्या होता है कि यहाँ पर शासक होता है परमार वंश का, परमार वंश का शासक होता है, और जो अधिकार करता है उसका नाम होता है मुंज, परमार शासक मुंज होता है। और इसके बाद में यहाँ पर परमार शासक कुंतपाल नाम से और वीर नारायण नाम से जो शासक होते हैं वो भी यहाँ पर राज करते हैं। फिर क्या होता है कि एक व्यक्ति होता है कीर्तिपाल चौहान। कीर्तिपाल चौहान क्या करता है, इनको हरा देता है, और हराने के बाद, इनका शासन समाप्त करने के बाद कीर्तिपाल यहाँ पर चौहान वंश की स्थापना करता है। तो हम आगे के आ, अब हम कीर्तिपाल चौहान के बारे में बात करते हैं कि वो किस तरह से इनको हराता है, कैसे क्या करता है, ये सब बातें हम करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, हम यहाँ पर कुछ स्तोत्रों की बात भी कर लेते हैं, जैसे कि चौहान वंश के बारे में, जालोर के चौहान वंश के बारे में हमें जानकारी सबसे महत्वपूर्ण जो है वो है कान्हड़दे प्रबंध। कान्हड़दे प्रबंध ये ग्रंथ है जो कि एक महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। ये 1455 में लिखा गया था और इसके रचनाकार है पद्मनाभ। पद्मनाभ। इससे हमें चौहानों के शासन के बारे में अत्यधिक जानकारी मिलती है। उसके बाद एक और इसी का ग्रंथ है, वो है वीरमदेव सोनगरारी वात। इन्होंने ही लिखा है वीरमदेव सोनगरारी वात, ये भी इन्होंने ही लिखा है, सोनगरारी वात, ये भी इन्होंने लिखा है। मकराना का शिलालेख है बारह सौ सत्तानवे का, वो भी इनकी बात करता है। और जालोर प्रशस्ति तो है ही, जो कि जालोर के चौहानों के बारे में बात करती है। चलिए बात करते हैं कीर्तिपाल चौहान की। सबसे प्रमुख शासक जो था, सबसे प्रथम शासक वो था कीर्तिपाल चौहान। कीर्तिपाल चौहान की बात करते हैं। ये कौन था? तो ये देखिए, ये नाडोल का जो चौहान शासक था, नाडोल, नाडोल का चौहान शासक था अल्हण, उसका बेटा था।
अल्हण का ये क्या था? ये पुत्र था। नाडोल का चौहान शासक था, अल्हण का पुत्र था। ये क्या था कि एक महत्वाकांक्षी शासक था, ये अपना साम्राज्य बढ़ाना चाहता था। इस कारण इसने परमार वंशीय शासकों को समाप्त किया और जालोर की स्थापना की। इसी कारण कीर्तिपाल को जो है वह चौहान वंश का संस्थापक कहते हैं। कौन सी शाखा का? जालोर शाखा का संस्थापक इसको माना जाता है। इतिहासकार है मोहनोत नैणसी। मोहनोत नैणसी मोहनोत नैणसी जो है इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट कथन है यहाँ पर। मोहनोत नैणसी की किताब है मोहनोत नैणसी ख्यात, उसमें इसी कीर्तिपाल चौहान को वो क्या कहता है कि तू एक महान राजा कहता है, कि तू एक महान राजा। तो ये बात आप ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। कि तू एक महान राजा कौन कहता है? मोहनोत नैणसी कहता है, अपने ही ग्रंथ में कहता है मोहनोत नैणसी ख्यात में। अब देखिए कीर्तिपाल चौहान ने क्या किया था कि ग्यारह सौ चौहत्तर की बात करते हैं। ग्यारह सौ चौहत्तर में कीर्तिपाल चौहान ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था और वहाँ का शासक था, चित्तौड़ का शासक कौन था उस समय? सामंत सिंह। तो सामंत सिंह को इसने हराया था। चित्तौड़ का शासक था सामंत सिंह, उसको इसने हरा दिया था और चित्तौड़ पर अधिकार स्थापित कर दिया था। और बात करते हैं, देखिए यहाँ पर कीर्तिपाल के बारे में बात करते हैं कि इसी को शैव धर्म का संरक्षक भी बताया गया है। जो मकराना का जो शिलालेख है इसमें शैव धर्म का संरक्षक जो है वो कीर्तिपाल चौहान को बताया गया है। और क्या होता है, ग्यारह सौ बयासी में इस कीर्तिपाल चौहान की अचानक मृत्यु हो जाती है। अचानक मृत्यु होती है कीर्तिपाल चौहान की। अब कौन? कीर्तिपाल चौहान के बाद उसका पुत्र राजा बनता है जिसका नाम है समर सिंह। ये कीर्तिपाल चौहान का पुत्र था। कौन था? पुत्र था। ये बनता है ग्यारह सौ बयासी से लगाकर जो बारह सौ पाँच तक इसका शासन समय माना जाता है। समर सिंह बनता है, इसका राज्याभिषेक तो कहाँ होगा? जालोर में होगा, क्योंकि जालोर का शासक है ये। इसने क्या किया कि इसने जालोर दुर्ग के चारों ओर का जो परकोटा है वो बना दिया। परकोटे का निर्माण अगर पूछा जाए, जालोर दुर्ग के चारों तरफ परकोटा किसने बनाया, तो वो बनाया था समर सिंह ने बनाया था। और इसने अपनी पुत्री थी, इसकी पुत्री थी लीला देवी। कौन थी? लीला देवी। लीला देवी का विवाह इसने कराया था, विवाह कराया था, विवाह करवाया था भीमदेव, भीमदेव के साथ में, भीमदेव सेकंड से। ये वही भीमदेव सेकंड है, ध्यान रखिएगा, जो हमने अजमेर के हमने पढ़ा था। और इसी भीमदेव ने क्या किया था, मोहम्मद गोरी को भारत में पहली बार हराया था अहिन अहिनवाला अहिनवाड़ा के युद्ध में। ये हमने बात की हुई है। कब हुआ था वो युद्ध? ग्यारह सौ अठहत्तर में हुआ था। तो यहाँ पर भीमदेव द्वितीय से इसने अपनी पुत्री का विवाह करवाया था। तो समर सिंह की बात यहाँ पे समाप्त होती है।
अब इसके बाद एक महत्वपूर्ण शासक आता है जिसका नाम है उदय सिंह। जी हाँ, उदय सिंह बहुत ही पराक्रमी शासक था ये। ये इनका समय माना जाता है 1205 से लगाकर बारह सौ सत्तावन तक। 1205 से बारह सौ सत्तावन तक का शासन था। किसका बेटा था ये? इनके पिता का क्या नाम था? समर सिंह। पिता कौन थे इनके? समर सिंह। समर सिंह पिता का नाम। इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने अपने साम्राज्य का काफ़ी विस्तार किया था और इन्हीं के काल में, ध्यान रखिएगा, इन्हीं के काल में 1228 में इल्तुतमिश ने आक्रमण किया था। दिल्ली का सुल्तान था उस समय इल्तुतमिश, उसने जालोर पर आक्रमण किया था। पर क्या था कि भयंकर गर्मी के कारण इल्तुतमिश की सेना वापस दिल्ली चली गई। तो और इल्तुतमिश जो था वो जालोर को जीतने में असफल रहा। तो इसी कारण से इसी दुर्ग के बारे में इल्तुतमिश का आक्रमण जब असफल रहा तभी मुस्लिम इतिहासकारों ने लिखा था कि जालोर का दुर्ग बहुत अधिक शक्तिशाली था, अभी तक किसी मुस्लिम शासक को दुर्ग के द्वार लांघने में सफलता नहीं मिली थी। और ये सब जानकारी हमें कौन देता है? हसन, हसन निजामी देता है। हसन निजामी, ध्यान रखिएगा यहाँ पे हसन निजामी, इसकी किताब का नाम भी ध्यान रखिएगा, ताज उल यासीर। तो इल्तुतमिश के आक्रमण की जानकारी हमें इसी पुस्तक से मिलती है। अब क्या होता है, बारह सौ सत्तावन में उदय सिंह की मृत्यु हो जाती है। ओके, और उदय सिंह के बारे में ध्यान रखिएगा कि इसका वर्णन हेनसांग ने भी किया था। उदय सिंह के बाद, उदय सिंह के समय क्या था कि चित्तौड़ का शासक कौन था? जैत सिंह था। ध्यान रखिएगा, जैत सिंह ये चित्तौड़ का शासक था, क्योंकि इसके पूर्वजों को जालोर के शासकों ने हराया था, इसलिए ये बदला लेने के लिए तैयार था। तो उदय सिंह ने क्या किया, जैत सिंह ने क्या किया, उदय सिंह पर आक्रमण कर दिया। तो जिससे फिर उदय सिंह और जैत सिंह के मध्य संधि हो गई। और उदय सिंह ने अपनी पोत्री, इसकी पोत्री थी, पोत्री रूपा देवी, रूपा देवी का विवाह जैत सिंह के पुत्र तेज सिंह से करवा दिया। तेज सिंह से विवाह करवा दिया। तो इस तरह से यहाँ पर उदय सिंह की बात भी समाप्त होती है। अब आगे हम बात करते हैं, एक शासक आता है जिसका नाम है चाचिंग देव। चाचिंग देव, चाचिंग देव के बारे में ज़्यादा कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। ये उदय सिंह का पुत्र था और इसके समय में बलबन का साम्राज्य था। ध्यान रखिएगा, दिल्ली सल्तनत में बलबन था और किसी भी प्रकार का मुस्लिम आक्रमण इसके समय में नहीं हुआ था। तो चाचिंग देव के संबंध में ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। इसके बाद शासक बनता है सामंत सिंह। कौन बनता है? सामंत सिंह बनते हैं बारह सौ बयासी से लगाकर जो तेरह सौ पाँच तक। सामंत सिंह जालोर के शासक बनते हैं। और बलबन ने इसके समय में, सामंत सिंह के समय में क्या हुआ था कि बलबन ने आक्रमण करने के लिए भेजा था। ध्यान रखिएगा, बलबन ने आक्रमण करने के लिए भेजा था नूर मोहम्मद को। किसको भेजा था? नूर मोहम्मद नाम के अपने सेनापति को भेजा था। कब भेजा था ये बात ध्यान रखिएगा, बारह सौ बयासी में।
बारह सौ बयासी में भेजा। और अब क्या हुआ कि अब बारह सौ इक्यानवे में क्या हुआ, जलालुद्दीन जलालुद्दीन खिलजी जो था वो शासक बन चुका था उस समय और वो सांचौर तक आ गया था। पर सामंत सिंह ने क्या किया था कि एक बाघेला का एक सरदार था सारंगदेव, उसकी सहायता से सारंगदेव था, उसकी सहायता से जलालुद्दीन खिलजी की सेना को रोक दिया। और उसके बाद में बारह सौ छियानवे में तो कौन शासक बन गया, अलाउद्दीन खिलजी बन गया। अब अलाउद्दीन खिलजी के शासक बनने के बाद सामंत सिंह को लगा कि अब वो इतने सारे इतने बड़े शत्रु का मुकाबला नहीं कर सकता और वृद्ध भी हो गया था। इस कारण से उसने अपने जीते जी ही अपने पुत्र कान्हड़दे चौहान को, कान्हड़दे को राजा बना दिया। कान्हड़दे चौहान को राजा बना दिया, जो कि 1305 में जालोर का शासक बनता है। तो अब सबसे महत्वपूर्ण शासक आते हैं कान्हड़दे चौहान। कान्हड़दे कान्हड़दे चौहान अब सबसे इम्पोर्टेंट शासक, अब इनकी कहानी शुरू होती है। समय है 1305 से 1311। कान्हड़दे चौहान की बात हम करने वाले हैं, तो चलिए बात करते हैं। कान्हड़दे चौहान के पिता का नाम हमें पता है कौन था, सामंत सिंह। सामंत सिंह इसके पिताजी थे। कान्हड़देव के विषय में हमें जो जानकारी हमें कहाँ से मिलती है, हमें हमने पहले बात की पद्मनाभ का ग्रंथ है कान्हड़देव प्रबंध और वीरमदेव सोनगरारी बात, यहाँ से हमें जानकारी मिलती है। और इसके समय कौन था, सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी था, जो कि साम्राज्यवादी नीति के तहत जालोर पर आक्रमण करता है। अब यहाँ पे दो तीन ग्रंथों की हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कान्हड़देव प्रबंध की। कान्हड़देव प्रबंध जो किसने लिखा था, पद्मनाभ ने लिखा था। अब यहाँ पे आक्रमण की बात करते हैं कि खिलजी ने आखिर आक्रमण क्यों किया, तो इनके कारणों पर हम सबसे पहले लेते हैं कान्हड़दे प्रबंध। कान्हड़दे प्रबंध ये कहता है कि बारह सौ अट्ठानवे में क्या हुआ था, बारह सौ अट्ठानवे में क्या हुआ था कि अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात पर आक्रमण किया था। तो सोमनाथ मंदिर को नष्ट करने वो जा रहा था, तो उसकी सेना जा रही थी नुसरत खां और उलूग खां के नेतृत्व में जा रही थी। तो उसने जाने के लिए रास्ता मांगा, तो उस समय तो कान्हड़दे ने गुजर जाने के लिए कह दिया। पर वापस आते समय क्या हुआ था कि कान्हड़दे की उस कान्हड़दे ने खिलजी की सेना को सामना करने के लिए सोचा। तो उसने खिलजी की जो सेना थी वो गुजरात व काठियावाड़ को जीतकर सोमनाथ के मंदिर को नष्ट करके खूब लूटा हुआ सामान लेकर आई थी। तो वो जालोर के सीमा से गुजर रही थी वापस। तो कान्हड़दे ने इस शाही सेना को सबक सिखाने का निश्चय किया और कान्हड़दे ने अपने मंत्री जेता व देवड़ा, जी ध्यान रखिएगा, जेता व देवड़ा ये मंत्री थे कान्हड़दे के, जेता व देवड़ा को उनकी उलूग खां की स्थिति पता करने के लिए भेजा।
तो मंत्री ने वापस आकर कानड़ देव को युद्ध करना तो अनुचित बताया। तो उस समय शाही खेमे में क्या हुआ था कि लूट के धन को लेकर मार काट मच गई। तो उसका फायदा उठाकर कानड़ देव ने अपने मंत्री जेता व देवड़ा को शाही सेना पर हमला करने के लिए बोल दिया और शाही सेना सारा धन वहीं छोड़कर दिल्ली की तरफ भाग गई, अपनी जान बचाकर भाग गए। और इसका पता जब अलाउद्दीन खिलजी को चलता है तब वो बहुत गुस्सा हो जाता है और इसी कारण वो जालोर पर क्या करता है, आक्रमण करता है। कहते हैं कि जो सोमनाथ की मूर्ति के पांच टुकड़े खिलजी की सेना ने किए थे, उसी को कानड़ देव ने बाद में अलग अलग पांच शिव मंदिरों में स्थापित करवाया था। तो ये कहानी कौन कहता है, कानड़ देव प्रबंध कहता है। अब एक मुस्लिम इतिहासकार है फरिश्ता। फरिश्ता क्या कहता है इस मामले में? फरिश्ता ये कहता है, फरिश्ता ये कहता है कि खिलजी ने जो है वो अब 1305 की बात करता है, फरिश्ता 1305 की बात करता है कि उसने एनुल मुल्क मुल्तानी को जालोर दुर्ग पर आक्रमण करने के लिए भेजा और कानड़ देव को संधि का आश्वासन भी दिया था। पर जब कानड़ देव दिल्ली गया तब उसको अपमानजनक स्थिति का सामना करना पड़ा। इस कारण वो वहाँ से युद्ध की चुनौती देते हुए वापस आ गया और बिना कहे खिलजी को बिना बताए वो वापस आ गया, जिस कारण नाराज़ होकर खिलजी ने जालोर पर आक्रमण कर दिया। अब एक और इतिहासकार है जो हमारे हैं मुहणोत नैणसी। नैणसी जो है वो एक अलग कहानी कहते हैं। वो यहाँ पर फिरोजा और वीरमदेव की कहानी बताते हैं। फिरोजा और वीरमदेव की कहानी बताते हैं। फिरोजा कौन थी? ये थी खिलजी की पुत्री और वीरमदेव कौन था? ये था कान्हड़दे चौहान का पुत्र। मुहणोत नैणसी कहते हैं कि कान्हड़दे चौहान और कान्हड़दे चौहान अक्सर दिल्ली जाया करते थे खिलजी के दरबार में, तब इनके साथ में वीरमदेव चौहान भी जाया करते थे। तो एक दिन क्या होता है कि वीरमदेव चौहान की नज़र फिरोजा पर पड़ती है और दोनों आपस में प्रेम करने लग जाते हैं। ये बात जब खिलजी को पता चलती है तब वह फिरोजा को डांटता है, पर फिरोजा नहीं मानती है। फिर वो वीरमदेव को कहता है कि तुम फिरोजा से विवाह कर लो। तो इस विवाह की बात पर कि वो तो मुस्लिम है फिरोजा, तो मुस्लिम से विवाह करने की बात पर वीरमदेव चुपचाप वहाँ से निकलकर, दिल्ली से निकलकर जालोर आ जाता है, जिस कारण से, जिससे नाराज़ होकर खिलजी जो है वो जालोर पर आक्रमण करता है। कहते हैं कि बाद में कान्हड़दे जो कान्हड़दे चौहान तो वीर गति को प्राप्त होते हैं और वीरमदेव भी जो है वो वीरमदेव का सिर काट कर खिलजी की सेना लेकर जाती है और उसी सिर को फिरोज़ा के सामने रखा जाता है और फिरोज़ा उसका दाह संस्कार करवाती है और फिर खुद भी यमुना नदी के पानी में कूद कर अपनी जान दे देती है। तो इस तरह से यहाँ पर तीन कहानियाँ हमने बताई आपको। कान्हड़दे प्रबंध की की बात की हमने, फरिश्ता की बात की और मुहूर्त निर्णय की भी बात हमने की। चलिए आगे बात करते हैं, अब क्या हुआ। कारण चाहे देखिए कोई भी रहा हो, पर अलाउद्दीन खिलजी पूरी तैयारी के साथ आया था, ये बात आप ध्यान रखना।
तो सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर दुर्ग की जो कुंजी कहलाता था, जालोर दुर्ग की कुंजी सिवाना, जालोर दुर्ग की कुंजी किसे कहा जाता था? सिवाना। यानी कि अगर सिवाना को जीत लिया तो आपकी आधी जीत हो गई। तो सिवाना को उसने सबसे पहले आक्रमण किया। कब किया था? 2 जुलाई 1308 को। वो सिवाना का उस समय शासक कौन था? शीतल देव था। शीतल देव, शीतल देव को भी इसने धोखे से हराया था अलाउद्दीन खिलजी ने, क्योंकि सिवाना तो पहुंच चुकी थी, घेरा डाल दिया था। तो फिर क्या किया कि अलाउद्दीन ने शीतल देव का जो सेनापति था, सेनापति था, यहाँ पर ध्यान, नाम ध्यान रखिएगा, इसका नाम था भावला। भावला को अलाउद्दीन खिलजी ने दुर्ग का लालच दिया। तो इस भावला ने क्या किया, दुर्ग का जो एकमात्र जलाशय था उसमें खून मिला दिया और उसको अपवित्र कर दिया, जिस कारण जल की समस्या उत्पन्न हो गई। और उसके बाद राजपूत स्त्रियों ने, शीतल देव की रानी का नाम था मेणा दे, मेणा दे के नेतृत्व में तो क्या हुआ था, यहाँ पर जोहर हुआ था, ये बात आप ध्यान रखिएगा। और राजपूतों ने शीतल देव या हम कह सकते हैं सातल देव, एक ही बात है, सातल देव के नेतृत्व में क्या किया था, साका किया था। और इस तरह से 1308 में, 1308 में अलाउद्दीन खिलजी का सिवाना पर अधिकार हो गया। और इसी सिवाना का नाम उसने बदल कर क्या कर दिया, खैराबाद कर दिया। ध्यान रखिएगा, खैराबाद। खिजराबाद इसने चित्तौड़ का किया था, और जबकि सिवाना का क्या किया इसने, खैराबाद कर दिया। और कमालुद्दीन गुर्ग को इसने ये किला दे दिया और वापस दिल्ली चला गया। तो इस तरह से तो सिवाना दुर्ग की बात हुई। सिवाना दुर्ग कहाँ है? ये अपना, ये हमारे छप्पन की पहाड़ियों में स्थित है। और हल्देश्वर, छप्पन की पहाड़ियों में भी हल्देश्वर पहाड़ी पर स्थित है। इसका निर्माण जो है वो वीर नारायण पंवार ने करवाया था। और यहीं पर ध्यान रखिएगा, जय नारायण व्यास को बंदी बनाकर रखा गया था। आगे बात करते हैं। अब एक यहाँ पर एक छोटा सा युद्ध हुआ था जिसका नाम है मलकाना का युद्ध। मलकाना का युद्ध, मलकाना का युद्ध हुआ था। मलकाना के युद्ध में क्या हुआ था कि शम्स खां और उसकी पत्नी को, कानड़ दे का जो भाई था मालदेव और उसके बेटे ने शम्स खां और उसकी पत्नी को गिरफ्तार कर लिया, जिस कारण से शाही सेना हारकर चली गई। अब क्या हुआ, अब कमालुद्दीन गुर्गू को अलाउद्दीन खिलजी ने अब जालोर पर आक्रमण किया और सेनापति किसको बनाया, कमालुद्दीन गुर्गू को बनाया, कमालुद्दीन गुर्गू को। और वापस वही समस्या हो गई कि आक्रमण हो, आक्रमण तो घेरा तो डाल दिया पर जीत नहीं पा रहे थे, तो वापस इसने क्या किया, धोखा किया। और दुर्ग का जो सेनापति था, क्या नाम था उसका, दहिया राजपूत बीका, ये नाम भी बहुत बार पूछा जाता है, दहिया राजपूत बीका। इसको वापस उसने दुर्ग का लालच दिया और अपनी ओर बुला लिया, जिस कारण से इस व्यक्ति ने, दहिया राजपूत बीका ने जालोर दुर्ग के गुप्त रास्ते के बारे में कमालुद्दीन गुर्ग को बता दिया। और दहिया राजपूत ने जब ये बात अपनी पत्नी को कही कि मैंने तो रास्ते बता दिए हैं और मैं अब राजा बन जाऊंगा, तब उसकी पत्नी ने उसको सोते हुए उसको मार दिया। और पत्नी ने भागी भागी जाकर कान्हड़ देव को सारी बात बताई, पर तब तक बहुत देर हो चुकी थी क्योंकि तुर्की सेना जो थी वो दुर्ग के अंदर जा चुकी थी। तो अब यहाँ पर जो है उसके बाद में युद्ध हुआ, जिसमें केसरिया जो है, केसरिया हुआ, जौहर, केसरिया और जौहर हुआ। तो जौहर किसके नेतृत्व में हुआ ये ध्यान रखिएगा, जेतल दे के नेतृत्व में। जौहर यहाँ पर जेतल दे के नेतृत्व में हुआ और कान्हड़ दे लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हुआ। और केसरिया किसके नेतृत्व में हुआ? कान्हड़ देव चौहान के नेतृत्व में हुआ, ध्यान रखिएगा ये। और वीरम देव जो था इसका पुत्र, उसने आशापुरा माता के सामने स्वयं कटार से आत्महत्या कर ली। तो यहाँ पर जो है वो, यहाँ पर इन तीनों जो है वो समाप्त होते हैं। उसके बाद क्या हुआ कि जालोर दुर्ग इसने जीत लिया। अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर दुर्ग जीतने के बाद इसका नाम क्या रखा? जलालाबाद। जलालाबाद, जालोर दुर्ग का नाम चेंज करके इसने जलालाबाद कर दिया। वहाँ पर एक मस्जिद बनाई जिसमें एक छोटी सी तोप रखी हुई थी, जिस कारण उसको तोप मस्जिद भी कहते हैं। क्या कहते हैं? तोप मस्जिद भी कहते हैं। और 1311 में अलाउद्दीन खिलजी का इस पर अधिकार हो गया। तो इस तरह से कान्हड़ देव के बाद क्या हुआ कि जालोर के चौहानों की शक्ति और साम्राज्य समाप्त हो गई। और जालोर अभियान के बाद कान्हड़ देव का जो भाई था मालदेव, ध्यान रखिएगा ये मालदेव वही है जो हमने पहले बात की थी कि मालदेव ने खिलजी की अधीनता स्वीकार कर ली, इसका जो भाई ने तो अधीनता स्वीकार कर ली, और इसी मालदेव को खिज्र खां की जगह चित्तौड़ का, खिज्र खां मतलब अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ को भी जीता था 1303 में, तो उसके बाद में खिज्र खां की जगह इस मालदेव को वहाँ चित्तौड़ का किलेदार बना दिया और स्वयं जो है खिज्र खां के साथ दिल्ली चला गया। तो इस तरह से यहाँ पर जालौर के सोनगरा चौहानों का जो इतिहास है वो समाप्त होता है। धन्यवाद। Mimansa Online Academy को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।